हेलो एवरिवन, स्पीड ग्यान में आपका स्वागत है दोस्तों, आज किस वीडियो में हम बात करेंगे हर्याना की जलवायू और मर्दा के बारे में अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें आज का पहला किशन है, भारी मर्दा किस फसल के लिए उत्तम मानी जाती है उप्सन यह है चावल, B है मोटे अनाज, C है कपास, और D है उप्युक्त सभी तो इसका राइट आंसर है, उप्सन D, उप्युक्त सभी यानि कि चावल, मोटे अनाज और कपास, इन सभी के लिए भारी मर्दा को उत्तम माना जाता है ठीक है, और जो यह भारी मर्दा है, यह वर्षा रितू में चिपचिपी हो जाती है चिप चिपी और सुस्त मोसम में कैसी हो जाती है तो सुस्त मोसम में यह हो जाती है, कठोर अगला के सवन है, राज्य का कौन सा भाग रेतिला है ओप्शन A है उतरी भाग, B है पूर्वी भाग, C है दक्षिनी भाग, और D है पस्चिमी भाग तो इसका right answer है, option C, दक्षिनी भाग, जो दक्षिनी भाग है, हर्याना का वो रेतिला है, और दक्षिनी भाग में कौन-कौन से जिले आते हैं, तो दक्षिनी भाग में आते हैं, रेवाडी, मेवात, महेंद्रगड, ठीक है, ये सभी जिले दक्षिनी भाग में आते हैं, अग करनाल, C है भीवानी, और D है कुरूशेत्र, तो इसका राइट आंस्वर है, option B, करनाल में, जो केंद्रिय मर्दा लवनता अनुसंदान संस्थान है, वो है करनाल में, और इस संस्थान की स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना हुई थी, 1969 में, ठीक है, जो केंद्रिय मर्दा लवनता अनुसंदान संस्थान है, इसकी स्थापना हुई थी, 1969 में, अगला क्योशन है, हर्याना के मध्यवर्ती भाग में, कौन सी मर्दा पाई जाती है, option A है दोमट मर्दा, B है बकलोल मर्दा, C है चिकनी मर्दा, और D है रेतिली मर्दा, तो इसका राइट आंस कैथल, सोनिपत, गुरुग्राम, तथा कुरुशेत्र, ठीक है, ये सबी आते हैं मध्यवर्ती भाग में, और दोमट मर्दा पाई जाती है इनमें, ठीक है, अगला क्योशन है, निम्न में से कौन सी मर्दा को हर्याना में घर वेकंगी कहा जाता है, option A है सिवालिक की मर्दा B है गरीपादिय मर्दा, C है चट्टानी तल की मर्दा, और D है उपरोक्षभी, तो इसका राइट आंसर है option B, गरीपादिय मर्दा, इसको हर्याना में घर वेकंगी कहा जाता है, ठीक है, और जो गरीपादिय मर्दाएं हैं, ये कहां-कहां पाई जाती है, ये पाई जाते है कलका एम नारायनगड जो कलका और नारायनगड टैसले है इन में, कलका कहा है कलका है पंच्छकुला में ठीक है और जो नारायनगड है ये है अम्बाला में अगला क्यों सुन है हर्याना परदेश में वर्षा का वार्षिक वितरन ओसत कितना है ओप्षन ए है 20-30 cm, बी है 40-60 cm, सी है 60-80 cm, और डी है 70-90 cm तो इसका राइट आंचर है ओप्षन भी 40-60 cm ठीक है हर्याना का जो वार्षिक वर्षा ओसत है वो है 40-60 cm अगला क्यों सुन है हर्याना में जुलाई से सितंबर महिने के मद्दे किन पवनों द्वारा वर्षा होती है ओप्षन ए है व्यापारिक पवन, बी है पस्चिमी विक्षोग, सी है दक्षिन पस्चिमी मांसुनी पवन, और डी है पच्षवा पवन तो इसका राइट आंसर है ओप्षन ची दक्षिन पस्चिमी मांसुनी पवन, ठीक है इसके द्वारा हर्याना में जुलाई से सितंबर महिने के मद्दे वर्षा होती है ठीक है अगला क्योशन है किस मर्दा में दालों की अच्छी करसी की जाती है ओप्षन ए है अती हलकी मर्दा, बी है भारी मर्दा, सी है दोमट मर्दा और डी है हलकी दोमट तो इसका राइट आंसर है ओप्षन ए अती हलकी मर्दा, ठीक है अती हलकी मर्दा में दालों की अच्छी क कर्षि की जा सकती है ठीक है और जो ये अती हलकी मिरता है ये हर्याना में कहां पाई जाती है ये पाई जाती है शिर्शा के दक्षनी भाग में ठीक है फतिह बाद में को और महंदरगड वे हिसार ठीक है? इन सबी में अती हलकी मृदा पाई जाती है सिर्षा के दक्षनी भाग में पतेहाबाद, महंदरगड और हिसार में ये मृदा पाई जाती है ठीक है? और ये दालों के लिए अच्छी है ये जो मर्दा है ये दालों के लिए उत्तम आनी जाती है अगला question है किस परकार की मर्दा को हर्याना में रोसली भी कहा जाता है option A है भारी दोमट मर्दा B है मध्यम मर्दा C है गिरीपाद ये दोमट मर्दा और D है हलकी मर्दा तो इसका right answer है option D हलकी मर्दा को हर्याना में रोसली भी कहा जाता है हलकी मर्दाएं दो परकार की होती है पहली कौन से होती है पहली होती है बालू दोमट मर्दा और दूसरी होती है बलूई दोमट मर्दा ठीक है पहली होती है बालू दोमट मर्दा और दूसरी होती है अगला क्योशन है हर्याना का सबसे सुस्क छेतर है अगला क्योशन है हर्याना के किस स्थान पर सरवाधिक वर्षा होती है उप्षन A है यम्नानगर के चचरोली में B है पंचकोला के कालका में C है क्रूशेतर के थाने सर में और D है यम्नानगर के जगाधरी में तो इसका राइट आंसर है उप्षन A यम्नानगर के चचरोली में हर्याना में सबसे अधिक वर्षा होती है वो होती है यमुनानगर के छच्छरोली में ठीक है और सबसे यानि की अधिक वर्षा होने के कारण इसको हर्याना का चेरापुंजी भी बोला जाता है ठीक है हर्याना का चेरापुंजी किसको बोला जाता है यमुनानगर के छच्छरोली को और अगर बात करें सबसे कम वर्षा, तो सबसे कम वर्षा कहां पर होती है हरियाना में, हरियाना में सबसे कम वर्षा होती है, सिर्षा जले में, ठीक है अगला के सन है, हरियाना के किस भाग में सबसे नियूंतम वर्षा होती है option A है उत्तर पस्चिमी, B है दक्षिन पस्चिमी, C है उत्तर पूर्वी, D है दक्षिन पूर्वी तो इसका right answer है option B, दक्षिन पस्चिमी, ठीक है दक्षिनी पस्चिमी भाग में सबसे कम वर्षा होती है हर्याना के दक्षिनी पस्चिमी भाग में सबसे कम वर्षा होती है अगला क्योशन है हर्याना में सरवादिक ठंडा महीना कौन सा होता है ओप्षन E है नावंबर, B है अक्टूबर, C है दिसंबर, D है जनवरी तो इसका राइट आंसर है ओप्षन D, जनवरी जनवरी हर्याना में सरवादिक ठंडा महीना होता है अगला क्योशन है हर्याना में पस्चिमी विक्षोब से होने वाले वर्षा को क्या कहते है ओप्षन है कोथली, B है गिद्दा, C है मावट और D है सिंधारा तो इसका राइट आंसर है ओप्षन C, मावट ठीक है, हर्याना में पस्चिमी विक्षोब से होने वाले वर्षा को बोला जाता है मावट और राज्ये में 20% जो वर्षा होती है वो मावट की द्वारा होती है ठीक है, ये कब होती है, ये होती है, जनवरी फरवरी में जनवरी फरवरी में ठीक है पस्चिमी विक्षोब के कारण जो वर्षा होती है उसको क्या बोलते हैं? मावट अगला क्यों सुन है पस्चिमी विक्षोब के कारण हर्याणा में किस रितू में वर्षा होती है ओप्चन A है ग्रिस्म रितू B है सरद रितू C है सीत रितू और D है वर्षा रितू तो इसका राइट आंसर है option C, सीत रितू ठीक है, ठंड के महीने में जो जन्वरी और फर्वरी जन्वरी फर्वरी में जो ठंडा महीना होता है उसमें पश्चिमी विक्षोब के कारण हरियाना में वर्षा होती है जिसको बोलते है मावट ठीक है, और इस रितू में जो उसत तापमान होता है वो कितना होता है, उसत तापमान होता है 12 degree Celsius, और अगर बात करें नियुनतम तापमान की नियुनतम तापमान, तो दिसम्बर जन्वरी में होता है वो होता है, 3 degree से 4 degree Celsius की बीच में ठीक है, दिसम्बर जन्वरी में जो नियुनतम तापमान है, वो होता है 3 degree से 4 degree Celsius की बीच में अगला क्यों सुन है हरियाना के मैदानी भाग में मुख्यते किस परकार की मरदा पाई दाती है ओप्शन है तो इसका right answer है अगला क्यों सुन है अगला क्यों सुन है हर्याना के किस भाग में हलके भूरे रंकी रेतिली मरदा पाई जाती है option A है दक्षणी पस्चिमी भाग B है उत्र पूरु भाग C है उत्र पस्चिम भाग और D है दक्षणी पूरु भाग तो इसका right answer है option A दक्षणी पस्चिमी भाग ठीक है यानि कि क्यूशन को कैसे भी घुमा फिरा के वो पूछ सकता है अब पिछला क्योशन क्या था कि कौन से भाग इस भाग में कौन सी जो मृदा पाई जाती है तो उसका आंसर था हलके भूरे रंग की मृदा और अब पूछ लिया गया है क्या कि हलके भूरे रंग की रेतिले मृदा कहां पाई जाती है तो ये पाई जाती है दक्षिनी पस्चिमी भाग में ठीक है अगला क्योशन है हर्याना की जलवायू उपोशन कटी बंदिय सुस्क महादियूपिय है जिसका परमुख कारण है ओप्शन है नदियों की कमी के कारण B है समुद्र से दूर होने के कारण C है हिमाले परवत से दूरी के कारण और D है लैंड लॉग परदेश राज्य होने के कारण तो इसका राइट आंसर है ओप्शन B समुद्र से दूर होने के कारण समुद्र से दूर होने के कारण हर्याना की जलवायू है वो उपोशन कटी बंदिये सुस्क महादी रूपय है ठीक है अगला क्यूशन है हर्याना में मुख्य रूप से कैसी जलवायू पाई जाती है ओप्शन A है उपोशन स्टैपी जलवायू B है आदर उपोशन जलवायू C है टुंडरा जलवायू और D है A और B तो इसका राइट आंसर है ओप्शन D A और B यानि कि उपोशन स्टैपी जलवायू और आदर उपोशन जलवायू ये दोनों जलवायू हर्याना में पाई जाती है ठीक है अगला क्योशन है डाक्टर व्लाद्यमीर कौपेन ने हर्याना में कितनी जलवायू का उलेह किया है ओप्शन A है 1 B है 3 C है 2 और D है 5 तो इसका राइट आंसर है ओप्शन C दो ठीक है डाक्टर व्लाद्यमीर कौपेन ने हर्याना में दो जलवायू का उलेह किया है ठीक है अगला क्योशन है हर्याना में ग्रिस्म काल की अवधी कब से कब तक होती है ओप्शन A है मार्च से जून तक B है मध्य मार्च से जून तक C है अप्रेल से जुलाई तक और D है मार्च से मई तक तो इसका राइट आंसर है ओप्शन B मध्य मार्च से जून तक मध्य मार्च से जून तक हर्याना में ग्रिस्म काल के अवधी होती है और ग्रिस्म काल के दोरान दक्षिन वे दक्षिनी पस्चमी जिलो में जो हावाएं चलती है उनको क्या बोल जाता है? लू बोला जाता है जो सुष्क हावाएं चलती है उनको बोला जाता है लू हर्याना में सरवाधिक गरम जिला कौन सा है? option A है महेंदरगर, B है मेवात, C है जजजर, D है हिसार तो इसका राइट आंस्वर है option D हिसार ठीक है, हिसार जिला हर्याना का सरवाधिक गरम जिला है ठीक है, इसका जो अधिक्तम तापमान है, वो मैं जून के दोरान मईजून के दोराण जो इसका अधिक्तम तापमान है वो 46 डिग्री से 48 डिग्री से stars तक है अगला केरेशन है हर्याना में हर्याना में जुलाई के मद्धे से सितंबर तक कौन सी रितु पाई जाती है जुलाई से सितंबर तक कौन सी रितू पाई जाती है option A है वर्षा रितू B है सीत रितू C है ग्रिसम रितू और D है इनमें से कोई नहीं तो इसका right answer है option A वर्षा रितू मध्धे जुलाई से सितंबर तक हर्याना में वर्षा रितू होती है अगला question है हर्याना के किस जिले में लाल चेनस्टन मर्दा पाई जाती है option A है रोतक B है यमनानगर C है सिर्षा और D है भिवानी तो इसका right answer है option B यमनानगर यमनानगर में लाल चेनस्टन मर्दा पाई जाती है और मर्दा अपरदन जो मर्दा अपरदन होता है उसको क्या बोल जाता है इसको निर्दई सत्रू निर्दई सत्रू या रेंगती मर्द्यू भी कहा जाता है ठीक है निर्दई सत्रू या रेंगती मर्द्यू किसको बोल जाता है मर्दा अपरदन को अगला क्योशन है निमल लिखित में से बारी तथा बहुत बारी मर्दा को क्या कह जाता है Option A है खादर मर्दा, B है रोसली मर्दा, C है डाकर मर्दा, D है इन में से कोई नहीं तो इसका राइट आंसर है Option C, डाकर मर्दा ठीक है भारी या बहुत भारी मर्दा को बोला जाता है डाकर मर्दा ठीक है और जो ये मर्दा है ये मुखे तक काँ पाई जाती है ये पाई जाती है ठाने सर जगाधरी वे फतेहबाद में ठीक है ठाने सर जगाधरी वे फतेहबाद में दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बैल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दे और जो भी आपके डाउट्स हो वो आप कोमेंट करके जरूर बताएं थैंक यू